नमस्कार, आप देख रहे हैं Lallantop और मैं हूं आपके साथ Fatima Zahra. Patna medical college and hospital Bihar के सबसे बड़े अस्पतालों में से एक, शॉर्ट फॉर्म में इसे PMCH कहा जाता है। इन दिनों चर्चा में है। चर्चा की वजह है यहां पढ़ाई के लिए आई नर्सिंग स्टूडेंट की भूख हड़ताल। PMCH में GNM की पढ़ाई करने आई नर्सिंग स्टूडेंट 16 दिनों से हड़ताल पर हैं। पिछले 5 दिनों से इनकी ये हड़ताल भूख हड़ताल में तब्दील हो गई है। कई छात्राओं की हालत भी गंभीर है। सोशल मीडिया पर justice for GNM student PMCH चलाया जा रहा है। GNM nursing 3.5 साल का एक डिप्लोमा कोर्स है। 12वीं पास कर चुके स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल होते हैं। इस कोर्स में एडमिशन लेने के लिए पहले एंट्रेंस एग्जाम पास करना होता है, फिर मेरिट के हिसाब से कॉलेज मिलता है। बिहार की राजधानी पटना में स्थित PMCH में उन्हीं स्टूडेंट को एडमिशन मिलता है जिनकी रैंक अच्छी होती है। ये तो हो गई एडमिशन की बात। अब सवाल ये है कि आखिर राज्य के सबसे नामचीन कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद ये लड़कियां हड़ताल पर क्यों बैठ गई हैं? इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमने बात की हड़ताल पर बैठी छात्राओं से। इन छात्राओं का कहना है कि PMCH GNM nursing की 200 छात्राओं का हॉस्टल खाली करवा रहा है और उन्हें करीब 40 किलोमीटर दूर Rajapakar स्थित के नए हॉस्टल में जाने के लिए कह रहा है। nursing student PMCH के इसी फैसले का विरोध कर रही हैं। प्रदर्शनकारियों में से शामिल पूनम बताती हैं, हम 2022-23 बैच के स्टूडेंट हैं, 1.5 साल की ट्रेनिंग भी कर चुके हैं। अचानक प्रिंसिपल आकर हमें बोलती है कि तुम्हारा हॉस्टल तोड़ा जाएगा, इसे एक दिन के अंदर खाली करो। हमें इससे दिक्कत नहीं है, इसे नए सिरे से बनाया जा रहा है। दिक्कत ये है कि हमें पटना से 40 किलोमीटर दूर भेजा जा रहा है, वो है Rajapakar. जहां भेजा जा रहा है वहां सुरक्षा का भी खतरा है। हम लोगों की डिमांड सिर्फ इतनी है कि जब हमारा एडमिशन PMCH में हुआ है तो हमारी ट्रेनिंग भी पटना PMCH में ही होनी चाहिए। आगे पूनम बताती हैं, एडमिशन के समय हमें इस बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई थी कि हॉस्टल बदला जा सकता है। हमारे प्रोस्पेक्टस में साफ तौर पर लिखा है कि नर्सिंग स्टूडेंट के लिए हॉस्टल मस्ट है। अगर छात्राओं का हॉस्टल बदलना है तो इसकी जानकारी काउंसलिंग के टाइम पर दी जाएगी। मिडिल सेशन में छात्राओं को कहीं और भेजने का कोई रूल है ही नहीं। सिर्फ नर्सिंग के छात्राओं को ही Rajapakar भेजा जा रहा है। इसके अलावा जितने भी मेडिकल स्टूडेंट हैं उनके रहने का इंतजाम पटना में ही किया गया है। उनके लिए हो सकता है तो हमारे लिए क्यों नहीं। PMCH की GNM छात्रा इस भीषण गर्मी में पटना के गर्दनीबाग में धरने पर बैठी हुई हैं। पिछले 5 दिनों से भूख हड़ताल कर रही हैं। कई छात्राओं की तबीयत खराब हो चुकी है।
लेकिन सरकार या मेडिकल कॉलेज की ओर से कोई नहीं आया है। प्रदर्शन में शामिल एक दूसरी स्टूडेंट नाम न बताने की शर्त पर कहती हैं, आवाज उठाने की वजह से हम पर लाठीचार्ज किया गया। जिस जगह पर PMCH प्रशासन हमें भेज रहा है वहां कुछ समय पहले एक लड़की का मर्डर हुआ है, उसके खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। अगर हमारे साथ कुछ गलत हुआ तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? सिटी मजिस्ट्रेट MH Khan हमसे मिलने आते हैं, उनकी तरफ से धमकियां दी जाती हैं कि जल्द से जल्द अपनी भूख हड़ताल खत्म करो वरना फिर से लाठीचार्ज करेंगे। इस मामले को लेकर हमने PMCH का पक्ष भी जानने की कोशिश की। हमने प्रिंसिपल वीना कुमारी को फोन किया तो उन्होंने पहले आवाज ना आने की बात कही। हमने दोबारा कोशिश की तो फोन स्विच ऑफ आने लगा। इसके बाद हमने सुपरिटेंडेंट IS Thakur से बात करने की कोशिश की तो दूसरी तरफ से जवाब मिला कि सर अभी मीटिंग में बिजी हैं। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहिए Lallantop के साथ। शुक्रिया।